Good morning everyone. Welcome back to the online study of Max Divine. Today I will teach you Hindi grammar. आज मैं आपको HINDI GRAMMAR का चैप्टर नंबर टू वर्ण विचार पढ़ाऊंगी। चलिए हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। भाषा का उच्चारण ध्वनियों से होता है। जो ध्वनि होती है, हमारे मुंह से आवाज़ें निकलती हैं, हम उससे उच्चारण हमारी भाषा का करते हैं। प्रत्येक स्वीकृत ध्वनि को लिखने के लिए एक विशेष चिन्ह निर्धारित किया गया है। जितनी भी ध्वनि है, जितनी भी आवाज़ें हैं, उनको लिखने के लिए एक चिन्ह निर्धारित किया गया है। यह विशेष चिन्ह ही वर्ण कहलाता है। ये विशेष चिन्ह ही वर्ण कहलाता है। जैसे कि हम जो भी बोलते हैं उसके लिए एक चिन्ह निर्धारित किया गया है, एक निशान, इन्हें हम वर्ण बोलते हैं। इस प्रकार वर्ण भाषा की वह मूल ध्वनि है जिसके खंड ना हो सके। इस प्रकार भाषा वर्ण भाषा की वह ध्वनि है, मूल ध्वनि है, जिसके और खंड नहीं कर सकते। सबसे छोटा पार्ट हो गया हमारी किसी भी लैंग्वेज का, जैसे कि हमारे लेटर्स होते हैं, ये वर्ड कहलाते हैं। इनको हम और जैसे कि आ, ई, उ, इनको और पार्ट में डिवाइड नहीं कर सकते और टुकड़े नहीं कर सकते। तो ये हो गया हमारा वर्ण। सबसे छोटी ध्वनि होती है जिसके हम और खंड नहीं कर सकते। वर्णों के क्रमिक और निश्चित समूह को वर्णमाला कहते हैं। जो हमारे वर्ण हैं, लेटर्स, इनके एक क्रम से लिखे गए समूह को और एक निश्चित समूह को हम वर्णमाला कहते हैं, अल्फ़ाबेट। हिंदी वर्णमाला में निम्नलिखित वर्ण हैं। स्वर आ, आ, ई, ई, उ, उ, ऋषि, ए, ऐ, ओ, औ। ग्यारह स्वर हैं। व्यंजन क से लेकर ह तक आपके तैंतीस व्यंजन होते हैं। संयुक्त व्यंजन छ, त्र, ज्ञ, श्र, ये चार व्यंजन है। अयोगा, अंग, अंग, अ तीन है। अन्य, अड़, ढ, ये दो हैं। उच्चारण की दृष्टि से भाषा के वर्णों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, स्वर और व्यंजन। जो उच्चारण की दृष्टि से, बोलने की दृष्टि से भाषा के वर्णों को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है, वो है स्वर और व्यंजन। स्वर, प्रत्येक वर्ण को बोलते समय हमारे मुख से कुछ वायु निकलती है। हम कोई भी वर्ण बोलते हैं तो उसको बोलते समय हमारे मुख से कुछ वायु निकलती है। जिन वर्णों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली वायु के मार्ग में कोई रुकावट पैदा नहीं होती, उन वर्णों को स्वर कहते हैं। जिनका उच्चारण कर रहे हैं, अब हमारे मुख से जो वायु निकल रही है उसमें कोई रुकावट पैदा नहीं हो रही है उन वर्णों को उच्चारण करते समय, तो ऐसे वर्णों को हम बोलते हैं स्वर। हिंदी में ग्यारह स्वर हैं। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋषि, ए, ऐ, ओ, औ। स्वर के भेद किए जाते हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर। इन स्वर के उच्चारण में सबसे कम समय लगता है। ह्रस्व स्वर कौन से होते हैं? जिन स्वरों के उच्चारण में सबसे कम लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर बोलते हैं, इन्हें मूल स्वर भी कहते हैं। ये चार हैं, अ, ई, उ, ऋषि। दीर्घ स्वर, इन स्वरों के उच्चारण में स्वरों ह्रस्व स्वरों से दुगना समय लगता है। जिन स्वरों के उच्चारण में ज्यादा समय लगता है, दुगना समय लगता है ह्रस्व स्वर के कंपैरिजन में, उन्हें हम बोलते हैं दीर्घ स्वर। ये सात हैं, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ, औ। स्वरों की मात्राएं। शब्दों को लिखने में स्वर दो रूपों में प्रयुक्त होते हैं। जो हम ये स्वर हैं डायरेक्ट दो रूपों में प्रयोग करते हैं। अपने मूल रूप में, जैसे कि आज, इत्र, ओस, शब्द, शब्दों में आ, ई, उ अपने मूल रूप में, मतलब तो एक डायरेक्ट ऐसे यूज कर लिया। दूसरा रूप क्या है मात्रा का कि हमने उसकी मात्रा लगाकर यूज की उन स्वरों की, जैसे कि मीरा में ई की मात्रा, माँ पर ई की मात्रा लगी और आ पर रा पर आ की मात्रा लगी, तो हमने यहाँ पे एक रूप में मात्रा के रूप में यूज किया। एक में उसी तरीके से डायरेक्ट हमने आ का आ के रूप में ऐसे यूज कर लिया। तो हम जो स्वर है दो रूपों में यूज करते हैं। लिखने में व्यंजन के साथ मिलने पर स्वर के परिवर्तित रूप को मात्राएं कहते हैं। जब लिखने में व्यंजन के साथ उसका स्वरों का रूप परिवर्तित हो जाता है तो इन रूप को हम मात्राएं कहते हैं। ये मात्रा चिन्ह इस प्रकार हैं, जैसे कि आ की कोई मात्रा नहीं है, आ की ये आ का मात्रा होती है, ई, ई, उ, उ, ऋषि, ए, ऐ, ओ, औ, ये सब इनकी मात्राएं नीचे दे रखी हैं। आ की मात्रा नहीं होती, सभी व्यंजन आ को मिलाकर ही बोले और लिखे जाते हैं। जितने भी व्यंजन है क से ज्ञ तक ये सारे आ की मात्रा लगे हुए होते हैं, इनको मिलाकर लगाकर ही हम बोलते हैं हर व्यंजन। आ से रहित व्यंजन इस प्रकार लिखे जाते हैं। अगर इसमें से किसी भी व्यंजन से हम आ की मात्रा निकाल दें तो उसके लिए ये व्यंजन ऐसे बन जाते हैं, इसके नीचे हलंत आ जाता है। जब आ की मात्रा जुड़ जाती है तो ये हलंत हट जाता है। वर्णों के नीचे लगी इन तिरछी रेखाओं को हल चिन्ह कहते हैं। ये जो तिरछी रेखाएं लगी हैं इनको हम हल चिन्ह बोलते हैं। अयोगवाह। स्वरों और व्यंजनों के अतिरिक्त हिंदी वर्णमाला में तीन वर्ण और भी होते हैं, अंग, अंग, अह। अनुनासिक, चंद्रबिंदु जिसे बोलते हैं हम, ऐसे स्वर जिनका उच्चारण नाक और मुंह दोनों से होता है, मतलब जिनको बोलते समय हमारा नाक और मुंह दोनों से उच्चारण होता है, ऐसे स्वर अनुनासिक कहलाते हैं। जैसे अंग, अम, इंग, ई, उ, औ, ऋषि, ए, ए, ओ, औ। इसमें निर्मित कुछ शब्द देखिए, माँ, आँख, दांत, ऊंचा, गूंज, कुएं, हंसना आदि। इसमें हम मुंह और नाक दोनों का यूज कर रहे हैं उच्चारण करते समय। यदि स्वर का कोई भाग शिरोरेखा के ऊपर निकला हुआ हो या व्यंजन के ऊपर मात्रा लगी हो तो वह चंद्र बिंदु न लगाकर केवल बिंदु लगाते हैं, जैसे नींद, ईंट, गेंद, भौंकना आदि। अनुस्वार, ये स्वर के बाद आने वाला व्यंजन है जिसकी ध्वनि नाक से निकलती है। ये स्वर के बाद आने वाला व्यंजन है जिसकी ध्वनि नाक से निकलती है। ये नासिक्य व्यंजनों अड़ा, उआ, अड़ा, ना और माँ के स्थान पर प्रयोग होता है और इसका उच्चारण पूर्ववर्ती स्वर के बाद होता है, जैसे कंकड़, अंगूर, अंगद, चंचल, घंटा आदि। मतलब जिसको ऊपर लगा होता है उससे के बाद किया जाता है इसका उच्चारण।
विसर्ग, दो बिंदी लगी होती हैं साइड में। अनुस्वार की तरह विसर्ग भी स्वर के बाद आता है। इसका उच्चारण ह की तरह होता है। इसे व्यंजनों के आगे लगाया जाता है, जैसे छह, प्रातः आदि। इसका उच्चारण करते समय ह की आवाज़ निकलती है। इनका तालमेल ना तो स्वरों से होता है और ना ही व्यंजनों से। ये स्वरों के साथ प्रयुक्त होने से व्यंजन भी नहीं है और स्वतंत्र रूप से गति न होने के कारण ये स्वर भी नहीं कहे जा सकते, कहे जाते हैं। ये योग न होने पर भी साथ रहने के कारण अयोगवाह कहलाते हैं। मतलब योग न होने पर भी साथ रहने के कारण अयोगवाह कहलाते हैं। नाव व्यंजन। जिन वर्णों के उच्चारण के समय मुंह से निकलने वाली वायु के मार्ग में थोड़ी रुकावट पैदा होती है उन्हें व्यंजन कहते हैं। अर्थात व्यंजनों का स्वर के बिना उच्चारण नहीं होता। मतलब जिन वर्णों के उच्चारण के समय मुंह से निकलने वाली वायु के मार्ग में थोड़ी रुकावट पैदा होती है, स्वरों में रुकावट पैदा नहीं होती है। अब जिन वर्णों में उच्चारण करते समय रुकावट पैदा होती है उन्हें हम व्यंजन बोलते हैं। अर्थात व्यंजनों का स्वर के बिना उच्चारण नहीं होता। हिंदी में निम्नलिखित तैंतीस व्यंजन हैं। क वर्ग, च वर्ग, ये वर्गों में डिवाइड हैं। क से ड़ तक आपके पांच और च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, अंतस्थ, ऊष्म, इस तरीके से आपके तैंतीस व्यंजन हैं। व्यंजन के भेद। स्पर्श के आधार पर व्यंजन के निम्नलिखित चार भेद हैं। स्पर्श व्यंजन, इन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली वायु, जो मुख से निकलने वाली वायु है, कंठ, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ आदि अवयवों जो हमारे मुंह के पार्ट्स हैं उनको स्पर्श करती हुई बाहर आती है और व्यंजनों के रूप में ध्वनि फूट पड़ती है। क से लेकर माँ तक के पच्चीस वर्ण स्पर्श व्यंजन हैं। अंतस्थ व्यंजन, इन व्यंजनों के उच्चारण में मुख से निकलने वाली वायु मार्ग का वाली वायु का मार्ग जीभ, इनमें जो वर्णों का उच्चारण होता है इसमें मुख से निकलने वाली वायु जीभ, तालु, दांत और ओठों के परस्पर सटने से कुछ संकरा हो जाता है। मतलब ये दोनों एक दूसरे से जब टकराते हैं, मिलते हैं, तब ये इनका उच्चारण होता है, किंतु कहाँ कहीं भी स्पर्श पूर्ण स्पर्श नहीं होता है, इनका पूर्ण स्पर्श नहीं होता है इसमें। या, र, ल, व ये चारों अंतस्थ व्यंजन हैं, इन्हें अर्ध स्वर भी कहते हैं। ऊष्म व्यंजन, इनका उच्चारण एक प्रकार की रगड़ या घर्षण से उत्पन्न ऊष्म वायु से होता है। मतलब एक प्रकार से जो हमारे मुंह में रगड़ या घर्षण होती है उनसे जो ऊष्म वायु निकलती है उस वायु से इनका उच्चारण होता है। ये चार हैं श, श, स, ह। उच्छिष्ट व्यंजन ड़, ढ, ये दोनों उच्छिष्ट व्यंजन कहलाते हैं क्योंकि इनके उच्चारण में जीभ पीछे की ओर मुड़कर झटके से साथ सामने गिरती है। हिंदी में अड़ और ढ, इन दो ध्वनियों का बड़ा महत्व है। ये दोनों ड तथा ढ से बिल्कुल भिन्न है, दोनों इनसे अड़ और ढ से बिल्कुल अलग हैं। अतः बोलने और लिखते समय इन ध्वनियों को स्पष्ट करते करने में सावधान रहना चाहिए। ध्यान रहे कि अड़ और ढ शब्दों के प्रारंभ मतलब स्टार्टिंग में कभी नहीं आते। नीचे दिए गए शब्दों को बोलकर इन चारों ध्वनियों ड, ढ, अड़, ड, ढ इनके उच्चारण के अंतर को समझिए।
डलिया घोड़ा, डाली गाड़ी, मंडी बड़ा, डोर लड़ाई, ढोलक पढ़ना, ढेर बुढ़ापा, ढाल बढ़ई, ढेला चढ़ाई। इससे इनके अंतर को समझा जा सकता है। वर्णों का उच्चारण स्थान। उच्चारण स्थानों के आधार पर व्यंजनों को नौ वर्गों में विभाजित किया जाता है। इसको निम्नलिखित तालिका के द्वारा स्पष्ट किया जाता है। मतलब कि वर्णों के उच्चारण स्थान है, उनके आधार पर वर्णों को, व्यंजनों को नौ वर्गों में विभाजित किया गया है। उच्चारण स्थान आपके देखिए, मुंह के जो पार्ट्स हैं जहाँ से ये कोई भी व्यंजन हम का उसका उच्चारण करते हैं, इसके स्थान, इसके हिसाब से व्यंजन नौ वर्गों में विभाजित हैं। देखिए पहला उच्चारण स्थान है आपका कंठ, गला। स्वर वर्ण जो इसमें आ और आ बोले जाते हैं कंठ से, व्यंजन बोले जाते हैं क ख ग घ ड़ और ह और विसर्ग, तो इनका स्थान कहलाएगा कंठे। सेकंड है आपका तालु। स्वर वर्ण इसमें उच्चारित होते हैं ई ई, च छ ज झ उ य श, ये व्यंजन वर्ण, तो ये कहलाते हैं स्थान के अनुसार तालव्य व्यंजन। मूर्धा मीन्स मुख की छत से ऋषि, ट ठ ड ढ ड़ र श अ ढ, ये मूर्धन्य व्यंजन कहलाते हैं। दांत से बोले जाते हैं ता था द ध न ल सा, दंत व्यंजन। ओष्ठ से बोले जाते हैं आपके उ उ, प फ ब भ म, ओष्ठ्य व्यंजन कहलाते हैं। कंठ और तालु दोनों से ए ऐ, कंठे ताल, कंठ तालव्य व्यंजन कहलाते हैं। कंठ और ओष्ठ से ओ औ, कंठोष्ठ्य कहलाते हैं। दांत और ओष्ठ से बोला जाता है वा, तो ये दंतोष्ठ्य कहलाता है। मुख और नासिका दोनों से ये अनुस्वार कहलाते हैं नासिक के। वर्ण संयोग, वर्णों के परस्पर संयोग को वर्ण संयोग कहते हैं। जब वर्ण परस्पर संयोग के साथ यूज होते हैं उन्हें हम वर्ण संयोग कहते हैं। ये निम्नलिखित दो प्रकार से होता है, व्यंजन और स्वर का संयोग। जब व्यंजन और स्वर एक साथ यूज होते हैं, एक साथ मिलकर यूज होते हैं, तो हम बोलते हैं व्यंजन और स्वर का संयोग। आप पढ़ चुके हैं कि स्वर के सहयोग के बिना, मतलब स्वर के हेल्प के बिना कोई भी व्यंजन का उच्चारण संभव नहीं है, लेकिन उसे लिखना संभव है। स्वर के संयोग के बिना जो हम व्यंजन लिखते हैं उन्हें हम हलंत कहते हैं। जैसे क, इसके नीचे हमने हलंत लगा दिया तो ये हल चिन्ह लगाया, ये हो गया हलंत। और इसमें आ की मात्रा जोड़ दी, आ जोड़ दिया तो ये हो गया क। ऐसे ही क में उ की मात्रा जोड़ी कु, क में ए की मात्रा जोड़ी के, क में ओ की मात्रा जोड़ी को। अब है आपका व्यंजन और व्यंजन का संयोग। जब व्यंजन और व्यंजन संयोग के साथ यूज होते हैं, ये निम्नलिखित दो प्रकार का होता है। संयुक्त व्यंजन, हिंदी वर्ण की वर्णमाला में चार संयुक्त व्यंजन है, छ, त्र, ज्ञ, श्र। ये संयुक्त व्यंजन इन व्यंजनों के मेल से बने, जैसे कि संयुक्त व्यंजन है किन दो व्यंजनों के मेल से बने, छ है ये क और श के, जैसे कि कक्षा क्षत्रिय। त्र, त और र के मेल से बना है त्रिभुज स्त्री। ज्ञ बना है आपके ज और त्र के योग से, जैसे ज्ञान आज्ञा। श्र बना है आपके श और र से, श्रमिक अश्रु। द्वित्व व्यंजन, जब एक जैसे दो व्यंजन आपस में मिलते हैं, जब एक जैसे दो व्यंजन आपस में मिलते हैं उन्हें द्वित्व व्यंजन कहा जाता है, जैसे क और क। क जैसे कि पक्का में हम लिखते हैं दो वर्ड एक साथ आए आपके क का त अध त त।
च च, आधा च और चा पूरा, जब जैसे कि पक्का, सत्ता, बच्चा आदि, जब इन्हें द्वित्व व्यंजन बोलते हैं। संयोग, दो व्यंजनों के मिलने पर जहाँ द्वित्व नहीं होता वहाँ संयोग होता है। जब दो व्यंजन मिलते हैं लेकिन दोनों अलग अलग हैं तो वो द्वित्व नहीं कहलाएंगे, वहाँ संयोग होता है। जैसे कि ग और घ ऐसे बना, च और छ, आधा च और छ हो गया, आधा त और थ, जैसे बग्घी, मच्छर, जत्था आदि। तो ये द्वित्व व्यंजन नहीं कहलाएंगे, यहाँ संयोग कहलाएगा। संयुक्त रा के तीन रूप प्रचलित हैं, मतलब जो रा है हम तीन तरीके से उसके रूप लगाते हैं। एक तो ऊपर को लगाते हैं, एक नीचे दो, दो इस तरीके से लगाते हैं नीचे की साइड में हम। जब रा व्यंजन किसी पूर्ण व्यंजन से मिलता है तो उसका रूप रा होता है। जब किसी पूर्ण व्यंजन से मिलता है तो इसका इस तरीके से ऊपर लगाते हैं। वे अपने साथ जुड़ने वाले अगले वर्ण के ऊपर लगता है, जो अपने साथ जुड़ने वाला अगला वर्ण है उसके ऊपर लगता है, जैसे र क कर्क, र य आर्य। जब किसी आधे व्यंजन में पूरा रा मिलता है तो उसके दो रूप होते हैं। जब कोई आधा व्यंजन है उसमें हम पूरा रा मिलाते हैं तो इसके दो रूप ऐसे हैं, ये इस तरीके से लगते हैं। ग में र मिलाया, जैसे कि आधा ग है, इसमें र मिलाया तो इस तरीके से ग्राम, जैसे कि ट में र मिलाया ट्राम, इस तरीके से। ये स्वर संयुक्त के रूप, संयुक्त रा के तीन रूप इस तरीके से प्रचलित हैं। वर्ण विच्छेद। अब वर्ण विच्छेद क्या है? जब किसी शब्द में प्रयुक्त वर्णों को, जब किसी कोई भी शब्द है उसमें जो जो वर्ण यूज हुए हैं उनको अलग अलग किया जाता है तो इस क्रिया को हम बोलते हैं वर्ण विच्छेद। जब कोई भी शब्द है उसमें जितने भी वर्ण आए हैं उसको अलग अलग करके लिखना है, इसे बोलते हैं वर्ण विच्छेद। जैसे कि हिमालय, हाँ में कौन, हिमालय में कौन कौन से वर्ण आए? ह आया आपका एक, इसमें ई की मात्रा, देखिए हा पूरा नहीं है, हल हल चिन्ह वाला है आपका आधा हा बिना स्वर के साथ, ई की मात्रा, फिर म, आ की मात्रा, ल, अ, य, ए, अ, ऐसे ही देहरादून का ये पूरा दे रखा है, आशीर्वाद का दे रखा है, कादम्बिनी का। इसे बोलते हैं वर्ण विच्छेद। जो हमारे शब्दों में प्रयुक्त वर्ण हैं उन सबको अलग करके लिखना, ये कहलाता है वर्ण विच्छेद। ओके, ये आपका चैप्टर नंबर टू कंप्लीट हुआ है। होप आपको समझ में आ गया हो ये पूरा। होमवर्क टाइम, होमवर्क में आपको अब कुछ करने की बारी में एक्सरसाइज वन, नीचे दिए गए उत्तरों के सही विकल्प पर सही राइट का चिन्ह लगाइए। एमसीक्यूज करने हैं, ये चार एमसीक्यूज हैं। सेकंड क्वेश्चन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, ये करना है आपको। थर्ड क्वेश्चन, नीचे लिखे शब्दों को उनमें लगे चिन्हों के आधार पर अलग कर, करके लिखना है कि विसर्ग वाले कौन से हैं, अनुस्वार कौन से हैं इनमें से, हलंत कौन से शब्द कौन सा है। फोर्थ एक्सरसाइज में आपको करना है नीचे लिखे शब्दों में से संयुक्त व्यंजनों और द्वित व्यंजनों को अलग अलग करके लिखना है आपको। फिफ्थ एक्सरसाइज में करना है आपको नीचे वर्णों के योग से शब्द बनाइए, इन सबको वर्णों को जोड़कर आपको शब्द बनाना है। ये आपका होमवर्क है। ये सारी एक्सरसाइज आपको सॉल्व करनी है और सुबह आठ बजे से पहले मुझे सेंड करनी है। Okay, thank you and have a nice day.